तो नमस्कार, कैसे हो आप लोग? उम्मीद है कि बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों चैनल पर पहली बार चैनल को ईमानदारी से सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों देख लीजिए आज का जो न्यूज, ये हिंदुस्तान का न्यूज है दोस्तों, और ये saksamta preksha लेकर जो है ना दोस्तों बहुत से जो है ना अभिभावकगण यानी महाशय शिक्षकोगण जो है ना इस परीक्षा को लेकर कोर्ट में जो है ना याचिका दायर कर दिया है। ठीक है, तो चलिए देखते हैं। इसलिए याचिका दायर किया कि हम लोग इसमें परीक्षा नहीं देंगे, पर बिना परीक्षा के राजकर्मी का दर्जा मिलना चाहिए। और तो आप सभी जानते हैं कि सरकार भी चेंज हो गया है, तो अब क्या होगा आने वाले समय की इंतजार कीजिए। जो भी अपडेट आता रहूँगा मैं आप लोगों को समक्ष प्रस्तुत करता रहूँगा। ठीक है, तो दोस्तों चलिए देखते हैं आज का अखबार के हेडलाइंस क्या कर रहा है कि सक्षमता परीक्षाओं के विरोध में न्यायालय जाएंगे शिक्षक संघ। देख लीजिए यहाँ पर तो कह रहा है कि जाएंगे, लेकिन याचिका दायर कर दिया है दोस्तों। ठीक है, चलिए देखते हैं। ये देख लीजिए यहाँ से पूरा विस्तारित रूप से देखते हैं। पटना, बिहार राज्य प्राथमिक शिक्षक संघ पदाधिकारी की ओर से रविवार को बैठक आयोजित की गई। अध्यक्षता संघ के अध्यक्ष बृजनंदन शर्मा ने की। बैठक में नियोजित शिक्षकों का साक्षरता परीक्षा नियुक्ति के उपरांत तीन जिलों का विकल्प मांग अंतर जिला पदस्थापित करने की नियमावली का संघ में विरोध किया है। ठीक है, संघ के नेताओं ने इन दोनों मुद्दों को लेकर बिहार राज्य प्राथमिक शिक्षा संघ सोमवार को पटना, ठीक है, ये देख लीजिए सोमवार को क्या कर रहा है, देखिए पटना उच्च न्यायालय में सरकार एवं शिक्षा विभाग के विरुद्ध मुकदमा दायर करेंगे। साथ ही सड़क में सदन तक की लड़ाई जारी रहेगा। छब्बीस जनवरी को बिहार राज्य प्राथमिक शिक्षक संघ के नेतृत्व में शिक्षक हित के मांगों को लेकर गर्दनी बाग धरना प्रदर्शन, ठीक है, गर्दनी बाग धरना स्थल पर मुंह कर काली पट्टी बांधकर एक दिवसीय उपवास का कार्यक्रम रखा जाएगा। देख लीजिए दोस्तों क्या क्या कर रहा है, आप लोग देख लीजिए। बैठक में मनोज कुमार, राम अवतार पांडे, घनश्याम यादव, प्रेमचंद्र आदि मौजूद रहेंगे। तो आप लोगों को स्पष्टीकरण हो चुका होगा कि यह भी मामला हाई कोर्ट में जाने वाला या फिर चला गया होगा। ठीक है, इन सब के बारे में आप लोगों को क्या राय विचार है? क्या ये जो शिक्षक संघ, जो शिक्षक लोग जो अभी वर्तमान में शिक्षक पद पर चयनित है, ठीक है, और उन लोगों को राजकर्मी का दर्जा जो मांग कर रहे हैं, तो उसमें सरकार के अधीनस्थता की ओर से कह रहा है कि saksamta preksha लिया जाएगा, फरवरी में इसका परीक्षा है, इसमें विरोध चल रहा है। क्या लगता है आप लोगों को कि ये सब होना चाहिए या नहीं होना चाहिए? अपना राय विचार कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। और चैनल पर पहली बार जो भी भाई बहन गृहिणी पहली बार पर विजिट किए हुए तो चैनल को ईमानदारी से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सर धन्यवाद मित्रों, ओके बाय।